Hello friends, I welcome you all once again to hack pedia. और आज मैं आपके सामने android productivity app series का सबसे पहला वीडियो पेश करने जा रहा हूं, जिसका productivity app नाम है कॉर्टेना। कॉर्टेना एक ऐसा प्रोडक्टिविटी असिस्टेंट ऐप है जो आपके डेली प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करता है। सो कैसे करता है, चलिए देखते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, माइक्रोसॉफ्ट ने अभी तक कई सारे ऑपरेटिंग सिस्टम पे काम किया, विंडोज़ 7, 8, 8.1, 10 और उससे पहले कई अर्लियर वर्जन्स पे। लेकिन विंडोज़ 10 जो है लेटेस्ट है और उसमें एक आर्टिफिशियल असिस्टेंट इंट्रोड्यूस किया गया है जिसका नाम है कॉर्टेना। इसमें आप अपने reminders, to do list, to do task सब सेटअप कर सकते हैं अगर आप डेस्कटॉप यूज़र हैं तो। लेकिन अगर आप माइक्रोसॉफ्ट डिवाइसेस भी ओन करते हैं, जैसे माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिशियल हैंडसेट, डिवाइस, फ़ोन, तो आप उसमें से भी अपनी चीज़ों को मैनिपुलेट कर सकते हैं और ट्रैक कर सकते हैं। तो अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट डिवाइस नहीं है, आप android डिवाइस ऑन कर रखें, तो आप उसमें भी इसका प्रीव्यू रिलीज़ डाउनलोड करके उसमें ये सब सेटअप कर सकते हैं। इसके अलावा हम गूगल वॉइस भी यूज़ कर सकते थे, लेकिन गूगल वॉइस डेस्कटॉप के लिए अभी तक अवेलेबल नहीं है। तो ये जो है प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ करने के लिए आपके फ़ोन, आपके डेस्कटॉप दोनों पर ही अवेलेबल है। तो मैं आपको प्रेफर करूँगा कि आप कॉर्टेना का preview version Google Play Store से डाउनलोड करें और इस पे सारे टास्क सेटअप करें। डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल प्ले स्टोर पे जाना है और कीवर्ड टाइप करना है सी ओ ए प्रीव्यू अनरिलीज्ड। अगर आप इसे डाउनलोड कर लें तो आप इसे आसानी से सेटअप कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, बस आपको डाउनलोड करना है, अपने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से लॉगिन होना है, ये साइन अप करना है और उसके बाद आप इस असिस्टेंट को अपने सारे task, reminders, to do list सब इसके साथ शेयर कर सकते हैं और ये आपको बताएगा अगला काम आपको क्या करना है। तो ये जो है productivity app series का सबसे पहला वीडियो और ये सबसे मददगार एप्लीकेशन है अगर आप इसे यूज़ करना चाहते हैं। पल पल ये आपको जगाएगा, आपको बताएगा कि अगला काम क्या करना है। सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया है। आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।